हेलो लर्नर्स मैं नागिन फिर से आपके सामें हाजिर हूँ और आभी तक हम बात कर रहे हैं इंग्लिश डिवलप्मेंट इंग्लिश ड्रामा का जो डिवलप्मेंट है और उसपे को सरीज करने है और पिछली बार तक जो हमने बात की थी वो केती की स्ट्रक्चर कैसे थे और थेटर की शुरुवात कैसे हुई कैसे रोज, कर्टिन और ब्लेक फ्रायर स्टेज में डिफ सकते हैं अगर real में जाने तो Elisabethan जो theater की condition थी और उस समय audience का जो taste था अगर वो नहीं जानेंगे तो शायद हम development of drama की बारीक नसों को समझ नहीं पाएंगे कि वो कहां तक बिखरती हैं तो सबसे पहले हम चलते हैं कि अलिजब इथन stage conditions क्या थी हमने अभी तक तो structure की बात की थी अब दिखाता हूं कि एक drama जब perform हो रहा है जब action में है drama तो कैसी कैसी चीज़ें stage में चला करती थी और कैसे आज के drama से बिल platform में actor आते थे तो कोई परदा नहीं होता था there was no curtain at all आज तो क्या है कि एक परदे के पीछे तीन परदे भी हो सकते हैं और scene create किये जा सकते हैं और एक परदा खीच के बंद किया तो दूसरा खोल दिया और scene तयार है आपका तो वहाँ पर सबसे बड़ी बात थी कि जब हम आ बीच से होके आ रहा है so he used to enter and today in drama we discover the character तो वहाँ character आज के drama में पहले से मौजूद होता है वहाँ लोग के बीच से वो आता था और आते वे दिखाई भी देता था और वहाँ खड़े होके dialogue बोलते वे सब दिखाई देता था उसका आना जाना everything was open क्योंकि stage conditions परदे वाली न किताबों में या जिस script में drama लिखा होता था उसके लिखने में भी अंतर आ गया आज और पिछले में पहले होता था कि जो है वो बताते थे कि जो एक character है suppose वो कहते है John of Gaunt is lying sick ठीक है वो सोफे में sick बिमार बैठा हुआ है ऐसा वहाँ पर जो है लिखेंगे और वो बताएंग कि ऐसे जो है किताब में आपको सीधे सीधे hint देंगे और आज की किताब में सीधे यह होता है कि scene दिखाते है और उसमें एक bracket में लिखा होता है John of Gaunt ठीक है on the stage बस और तो लिखने में भी दूसरी तरीके के changes आ गए वहाँ पर वो पूरा action बता देते उसको और यहाँ पर सि से important हुई कि जब भी कोई scene बदलते थे तो scene के लिए card तयार होते थे चार्ट में जैसे हम लिखते हैं ऐसे card तयार होते थे और वो card में दिखाएंगे arden forest लगा देंगे आपके सामने अब आपको पता चल गया यह arden का जंगल है और यहाँ पर कुछ होना है फिर वो scene 2 वो ल card बदलने आता रहता था audience को पता लगता रहता कि आप scene change होने वाला है तो वो कावी excited रहते थे और उस card को पढ़ते थे और कहते थे okay now this scene is there और अब ऐसा नहीं है आप तो आपको पता है कि कोई भी scene ऐसे नहीं दिखाए जाते उस समय differentiate करने के लिए कि यह दूसरा scene है यह दि symbolical चीज़े दिखाएंगे माल लिया आपका एक bath tub है वो रग दिया stage में और उसमें एक दो पेड रग दिया छोटे छोटे तो यह पीछे से रग दिया actor के तो इसका मतलब है कि यह जंगल का scene है ठीक है और अगर आपको जो है पलंग किसी bedroom का scene दिखाना तो एक छोटा सा जो मैंने बता दिया था और कुछ हाया का भी इस्तेमाल वो किया करते थे तो इस तरीके से scenes को दिखाते थे और जो दूसरी important चीज़ थी कि वो costumes में बहुत ज़्यादा खर्चा करते थे Elizabethan theater में बहुत ज़्यादा खर्चा यह लोग costume में करते थे और costume के लिए बहुत particular थे और इन लोगों ने जो है जितने भी drama हुए है उसमे costume designing में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है और उसके बाद जो सबसे important चीज़ है जो मैं बताना चाहूंगा कि एक चीज ऐसी थी जैसे एक drama चल रहा है और उसमें कोई scene है जिसको हम दिखा नहीं सकते लोगों के सामने तो उस this has been done and he goes to Italy and there he meets with this character on in the palace and they had this sort of conversation we are presenting you before और तब जाके conversation start होगा तो दो scenes को मिलाने के लिए एक narration करना पड़ता था पीछे से और कुछ लोग ये क्या करते थे और जिच सीन को दिखाना बहुत impossible होता था उसे बोल के बताते थे audience को कि this is the place and this is happening here और इस तरीके से आगे बढ़ता था ड्रामा यहां पर जिकर करना जरूरी होगा कि मेल एक्टर्स को ही आजा दी थी ड्रामा में भाग लेने की और लड़कियों का रोल भी लड़के ही नहीं भाते थे और इंगलेंड में ये बहुत लंबा चला अगर आपने एक बहुत फे ये मेन करेक्टर में और लोगों को पता नहीं होता क्योंकि वो लड़के के डिजगाईज में रहती है लेकिन एक दिन अचानक जो है सीक्रेट ओपन हो जाता है और कितना ज़्यादा बवाल हो जाता है और लड़ाई छड़ जाती है क्योंकि उस समय लड़कियों का एज नहीं आई रिस्टोरेशन एज नहीं आई रिस्टोरेशन जो कि 1660 से 1700 तक की एज है वहाँ पर जब हम आते हैं तब जाके पहली बार लड़कियों का आगमन होता है स्टेज में तो मिड़ ऑप दर रिस्टोरेशन एज में तो अठारवी शताबदी तक आप समझ लें क इंगलेंड में लड़कियां स्टेज में नहीं आई थी तो बिलकुल भी मना ही थी यहाँ पर कोई भी लड़की अलाउड नही थी स्टेज में आना और दूसरी चीज अगर हम इतनी चीजों की बात करें अलिजबेफन ओडियेंस की बात ना करें तो फिर समझ में नहीं उन्हें मार कार्ट के सीन बहुत पसंद थे उन्हें पहलवानी करना और लड़ाई करना तलवार बाजी करना किसी का खत्ल कर देना और बदला लेना मर्डर के सीन ये सब बहुत पसंद थे और इस पसंद के चलते मैं आपको एक बड़े important information दूँगा कि जब England के अंदर revenge tragedy आई यानि बदले वाले जो नाटक होते थे जिनको यहाँ पर जो है सबसे पहले लाया गया सेनेका से इटली के सेनेकन tragedy से copy किया गया और Thomas Kidd लेके आया था जो हमारा university wit था तो उस समय सेनेकन tragedy में तो क्या होता था लोगों की sensibility और moral को जिंदा रखने के लिए इटली में murder के और bloodshed के scene दिखाए नहीं जाते थे और वो कोई आवाजों के माध्यम से या छाय चित्रों के माध्यम से पेश कर देते थे लेकिन इंगलेंड की जनता इतनी passionate कि वो कहती थी हमें open खुले scene चाहिए murder के और जो है लड़ाई जगड़ा पूरा चाहिए तो इसलिए इंगलेंड क drama ये बहुत important point है इटली के drama से सेनिकन tragedy से इस मामले में बिलकुल अलग है बिलकुल opposite है कि इंगलेंड में मार कार्ट और खुन खराबा खुले आम दिखाया जाता था गुबारों के माध्यम से color के गुबारे या लाल कपड़े के माध्यम से खुन दिखाया जाता था और बेतान एच के नाटकों का किये एक clown या जोकर को जरूर इंट्रोड्यूस किया गया इन नाटकों में जो एक relief लाता था लोगों के लिए हसाता था entertain करता था उसका काम खाना पीना और किसी king के साथ जुड़े रहना होता था जिसमें एक famous character fallistoff है जो Shakespeare ने खुद रोल किया थ fallistoff का और वो नाटक था Henry IV Chronicle Play और Henry IV में जब Shakespeare ने किया और ये उसके dialogue से लोगों को बहुत हसी आई लोग उसके दिवाने हो गए fallistoff के लेकिन Henry V में Shakespeare उसे लेके नहीं आया तो Elizabeth को बहुत गुसा आया क्योंकि वो नाटकों को खुद भी देखने आती थी और उन्होंने Shakespeare को आदेश किया कि एक नाटक लाओ और उसमें fallistoff को लेके आओ इस तरीके से Elizabeth ने उसे आदेश किया कि नाटक लाओ और fallistoff को लेके आओ तो फिर Shakespeare ने कुछी दिनों में एक नई नाटक की रचना की जिसका नाम था Mary Vibes of Windsor और उसमें fallistoff को दुबारा लाया गया तो ये भी बहुत ज़ादा आने वाला fact है कई परिक्षाओं में और बहुत जगे पूछा जाता है और अपनी समझ के लिए भी जानकरी होना जरूरी है तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे Elizabethan England वहां के दर्शक वहां के नाटकों के structure और pattern, costumes, लोगों की सोच और नाटकों का development, character में male and female का role यह सब इस series में आपको मैंने clear किया और जो अगली series आएगी उसमें हम Shakespeare की series के थोड़े background में जाएंगे यानि कैसे Shakespeare के नाटक आए, क्या folio हुआ करते थे, क्या quarto हुआ क्या करते थे, कैसे किताबे छपी नाटकों की, नाटक कैसे documented हुए किताबों में, इस पे बात कर तो दोस्तो आशा है कि आप इस series का लुठ पुठा रहे हैं, and you are relishing the flavor of English literature, and you are also going through the books and the literature connected with it, so hope you guys are all enjoying, thank you, we'll see you in the next series, thank you.